Hello everyone, welcome to GATE Adda 24/7। So उन सभी बच्चों के लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है, जिन भी बच्चों ने DRDO का कन्वेंशनल एग्ज़ाम दिया था जो दिसंबर 2022 पे हुआ था। और आप सभी को पता होगा कि थ्री ब्रांचेस के लिए कन्वेंशनल पेपर हुए थे, कंप्यूटर साइंस के लिए हुआ था, मैकेनिकल के लिए हुआ था और इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए हुआ था, जिसमें नंबर ऑफ कैंडिडेट्स जो शॉर्टलिस्ट किए गए थे सबसे कम किए गए थे कंप्यूटर साइंस में, और मैकेनिकल और इलेक्ट्रॉनिक्स में अच्छे खासे स्टूडेंट थे। सो कंप्यूटर साइंस का देखिए रिजल्ट आ चुका है और ये 9 जनवरी को ही आ चुका है, status of short listing for interview for post of computer science. ठीक है, सो सभी कंप्यूटर साइंस के बच्चे चेक कर सकते हैं। और आप सभी के लिए एक गुड न्यूज़ भी है कि मैं जितने भी अभी तक स्टूडेंट को जानता हूँ कंप्यूटर साइंस में सभी बच्चे यहाँ पे शॉर्टलिस्ट हो चुके हैं। ठीक है, सो आई होप कि कंप्यूटर साइंस में जितनी वैकेंसीज थी उसके रिस्पेक्ट में जितने बच्चे एक्चुअल पे Written Exam में अपीयर हुए होंगे वो नियर अबाउट सेम होंगे। इस कारण से मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट, सभी तो नहीं कह सकता बट मैं जितने जानता हूँ उसमें मोस्टली सभी स्टूडेंट हो चुके हैं। मैं ऐसे किसी भी कंप्यूटर साइंस के बच्चे को नहीं जानता हूँ जो सेलेक्ट नहीं हुआ है, बट इससे हम ये अंदाज़ा लगा सकते हैं कि most of the computer science के स्टूडेंट सेलेक्ट हो चुके हैं। और कंप्यूटर साइंस का रिजल्ट इसलिए आया क्योंकि यहाँ पे थोड़े से नंबर आपके नेट कम थे, बट इलेक्ट्रिकल और सॉरी इलेक्ट्रॉनिक्स एंड मैकेनिकल में थोड़े से स्टूडेंट ज़्यादा थे। तो आई होप कि आपका वन वीक से लेके टेन डे के अंदर आप दोनों ब्रांच के भी रिजल्ट आ जाएंगे और आपके इंटरव्यू जनवरी एंड फरवरी में कंडक्ट होने वाले हैं। ठीक है, जैसे कंप्यूटर साइंस का तो आप मान के चलिए आपका फरवरी में इंटरव्यू कंडक्ट होगा। सो मेरी तरफ से wish you all the best आप सभी को। और मुझे ऐसा लगता है कि जिन भी बच्चों ने थोड़ी सी भी मेहनत करके एग्ज़ाम लिखा होगा डेफिनेटली आप इंटरव्यू के लिए सेलेक्ट होंगे। ठीक है, सो चेक स्टेटस में यहाँ आप ऐसे क्लिक कर सकते हैं और आपके पास आपका लॉगिन होगा। ठीक है, आप अपना लॉगिन यहाँ फिल करके अ, अपना स्टेटस चेक कर सकते हैं। बट अभी यहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक्स एंड मैकेनिकल का नहीं है, बट कंप्यूटर साइंस के बच्चे अपना रिजल्ट चेक कर सकते हैं। ओके, सो मेरी तरफ से wish you all the best आप सभी बच्चों को जिनका रिजल्ट नहीं आया और कंप्यूटर साइंस के बच्चों को जिनका रिजल्ट आ चुका है, आप इंटरव्यू के बहुत अच्छे से प्रिपरेशन करें। ओके एवरीवन, बस आप ऐसे ही हमारे साथ बने रहिए और हमारे यूट्यूब चैनल को रेगुलरली फॉलो करते रहिए। Okay, so thank you, take care, bye bye and जय हिंद।